Hello my friends students मैं Kpc Academy Ranjit Avenue B block Amritsar से आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। जैसे कि मैंने आपको बता चुका हूँ कि मैं कोशिश करूँगा रेगुलर वीडियोस अपलोड करता रहूँगा आइल्स के रिलेटेड, और ताकि आपका आइल्स का जो टास्क है पूरा हो सके, आपका सपना पूरा हो सके। जहाँ जहाँ आपको रुकावट आती है, बैंड स्कोर नहीं आते, जिस जिस टॉपिक के ऊपर प्रॉब्लम आती है, मैं वो सारी प्रॉब्लम धीरे धीरे आपके साथ शेयर करता जाऊँगा। और आप इन चीज़ों को फोकस करो, और अब मैं मानता हूं अगर आप इनको फोकस करोगे तो ज़रूर आप अपने आइल्स राइटिंग को, आइल्स स्पीकिंग को, आइल्स रीडिंग को, जो जो भी टॉपिक आपको बताता जाऊंगा उसमें बेहतर कर पाओगे। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं और जो अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं कि यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, और उसके रिलेटेड ही फिर मैं आपके पास वो वीडियोस बनाता जाऊंगा। और आज हम डिस्कस करते हैं वोकेबुलरी ऑन percentage. आप सबको पता होगा टास्क वन आइल्स में जो आप टास्क वन करते हो, एकेडमिक टास्क वन में आपके पास कई सारे टास्क परफॉर्म करने को ऑप्शंस होती हैं। वो जो एग्जामिनर आपको देगा वो डिपेंड करेगा कौन सा एग्जाम में टास्क वन आता है। खास तौर पे जो प्रॉब्लम आती है वोकेबुलरी किसके ऊपर, percentage वाले के ऊपर। अगर आपके कोई टास्क आ जाता है जिसमें percentage दी होती है तो बच्चे क्या करते हैं, जैसे मान लो टेन परसेंट दिया तो as it is he ten percent लिखाते हैं, ट्वेंटी परसेंट दिया तो as it is he twenty percent लिख देते हैं, जिसकी वजह से उनके बैंड स्कोर कहीं ना कहीं अफेक्ट होते हैं। और अगर आप चाहते हो कि आपके बैंड स्कोर ना इफेक्ट हो तो मैं आपको एक वे बताता हूं, आप इसकी वोकेबुलरी साथ में ऐड करो। जब आप राइटिंग टास्क करते हो वन, उसमें ये कुछ पॉइंट्स ऐड करो, कुछ वोकेबुलरी ऐड करो, वो आपकी स्कोर को बेहतर करेंगे, जिससे आपकी राइटिंग का इम्प्रूवमेंट होगा स्कोर का। और कौन-कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो आप ऐड कर सकते हो उसके बारे में आज डिस्कस करते हैं। क्या करना है, जैसे मान लो आपको कोई percentage वाला टास्क आ गया, ये आपको percentage दी हुई है टेन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी थ्री, फिफ्टी, सेवेंटी फाइव, ऐसी कोई भी percentage दी हुई है। आपने कोशिश करनी है सेम एज इट इज़ नहीं लिखनी, क्योंकि अगर आप सेम एज इट इज़ लिखते हो तो आप एग्जामिनर के वर्ड्स को कॉपी करते हो। जो वर्ड को कॉपी करते हो तो फिर आपके बैंड स्कोर जो हैं वो इम्प्रूव नहीं होते और आपको बेहतर बैंड नहीं मिलते। सो, आपको क्या करना है, इसको चेंज कर लेना है, इसको कन्वर्ट कर लेना है। कन्वर्ट क्या है, जैसे टेन परसेंट के लिए हम लिख सकते हैं वन टेंथ, ट्वेंटी परसेंट है वन फिफ्थ, ट्वेंटी फाइव है वन फोर्थ या अ क्वार्टर, थर्टी थ्री परसेंट है वन थर्ड, फिफ्टी परसेंट है हाफ, सेवेंटी फाइव परसेंट है थ्री क्वार्टर्स। इसको आप चाहो तो याद कर सकते हो, इसको चाहो तो आप अपने बचपन में जो मैथमेटिक्स करते थे उसकी तरह भी याद कर सकते हो। क्या था? टेन परसेंट तो टेन ओवर हंड्रेड मैं आपको बेसिक मैथमेटिक वाला फॉर्मूला बता था जो आप अपने बचपन में करते थे तो परसेंट को डिवाइड करते थे हंड्रेड के साथ हंड्रेड लिख लेते हैं तो ये कट गया, ये बच गया वन टेंथ तो हमने क्या लिखा? One tenth. Twenty percent, twenty over hundred तो ये कट गया, हमारे पास क्या बचा? One fifth. Twenty five percent, कोई भी आप चीज लेके देख सकते हो, तो क्या बचा? वन फोर्थ या अ क्वार्टर, क्वार्टर मीन्स चौथा हिस्सा, ठीक है, चौथा हिस्सा। सो इसी तरह से फिफ्टी परसेंट, ठीक है, वन, ठीक है, बाय टू यानी हाफ। तो आप ऐसे कोई भी ले सकते हो जिससे आपको, अगर आप ये फॉर्मूला याद रख लेते हो तो वैसे वोकेबलरी के वर्ड याद हो गए। अगर आपको मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है तो ये पाँच छह वर्ड आप याद कर लो और इसको कोशिश करो ऐड करने में। जब आप राइटिंग टास्क लिखते हो तो आपके राइटिंग स्कोर जरूर इंप्रूव हो जाएँगे। अब बात आती है कि जरूरी नहीं है एग्जाम में as it is he percentage मिल जाएगी कि टेन है तो टेन मैंने बता दिया, टेन है तो टेन के लिए लिख देना है, ट्वेंटी है तो ट्वेंटी के लिए लिख देना है। अगर वहां पर ट्वेंटी एट परसेंट आ गया, अगर वहां पे थर्टी टू परसेंट आ गया, अगर वहां पे थर्टी सेवन परसेंट आ गया, तब क्या किया जाएगा? तब उसके लिए आप कुछ एडिशनल वर्ड याद करो जिसको ऐड करो। जैसे कि मान लो एग्जाम में थर्टी टू, थर्टी टू आ गया या थर्टी फोर आ गया, तो थर्टी टू किसके नियर अबाउट है? थर्टी थ्री के। तो थर्टी थ्री के लिए क्या था? वन थर्ड। वन थर्ड तो लिखना ही है, पर नियर अबाउट है, लगभग है, उसके लिए आप लिख सकते हो जस्ट अंडर। जस्ट मीन सिर्फ, अंडर मीन्स थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा कम किससे है? वन थर्ड के। और अगर थर्टी फोर आ गया तो क्या हो गया? जस्ट ओवर वन थर्ड। अब थर्टी फोर हो या थर्टी फाइव हो, जस्ट ओवर वन थर्ड। थर्टी टू हो या थर्टी हो तो क्या है? जस्ट अंडर वन थर्ड। इस चीज को दिमाग में रखो तो आपको ये वाला पॉइंट भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। मान लो फोर्टी एट आ गया, फोर्टी नाइन आ गया, तो क्या लिख सकते हो? जस्ट अंडर, जस्ट अंडर क्या आ गया? हाफ, ठीक है। सो इसी तरह से मान लो सेवेंटी एट परसेंट आ गया, जस्ट ओवर थ्री क्वार्टर्स। इस तरह से आप near about three quarters, nearly three quarters, इस तरह से आप बना सकते हो। Almost a third, almost third, three quarters. तो ये लगभग के लिए वर्ड हैं जो एग्जैक्टली सेम नहीं होते, उसके लिए आप ये सारे वर्ड्स को यूज कर सकते हो, जिससे आपकी वोकेबलरी भी इनरिच होगी और आपको टास्क लिखने में भी आसानी हो जाएगी। अब बात आती है कि मान लो ये मैंने सेवेंटी फाइव तक लिख दिया, ये टेन तक लिख दिया, अगर सेवेंटी फाइव से ऊपर चला जाए या टेन से नीचे आ जाए जैसे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? जैसे मान लो एट्टी से ऊपर है तो उसके लिए भी हम एक दो वर्ड साथ में याद रख सकते हैं। एट्टी परसेंट से ऊपर यानी काफी ज्यादा प्रपोर्शन, काफी ज्यादा percentage, तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं अ वेरी लार्ज percentage या वेरी लार्ज प्रपोर्शन।
या लिख सकते हैं अ सिग्निफिकेंट percentage या सिग्निफिकेंट प्रपोर्शन। और अगर फाइव से भी नीचे हैं, less than five percent, a tiny percentage, a very small percentage, a very small proportion. तो इस तरह से आप ये वोकेबलरी के वर्ड्स याद करो, इनको कोशिश करो जहां पर भी आप कर रहे हो, इनको कोशिश करो राइटिंग टास्क वन लिखते समय ये वर्ड्स ऐड करो, तो नेचुरल सी बात है आपके बैंड स्कोर जरूर इंप्रूव होंगे। और अगर आप आधे बैंड से आप पीछे रह रहे हो तो नेचुरली है कि आप उस अपने स्कोर को पूरा कर पाओगे अगर आप प्रैक्टिस करते हो इस चीज़ के लिए। Thank you very much.